मोटे तौर पर मानकर चलिए कि 90 दिन के भीतर लोकसभा चुनाव का नगाड़ा बज जाएगा। कुल जमा 90 दिन का खेल, उसके बाद सेनाएँ युद्ध क्षेत्र में, फिर फैसला मैदान में होगा। uttar pradesh से 80 सीटें हैं, तो सबसे ज्यादा घमासान भी यही, सबसे ज्यादा स्टेक भी यही हर पार्टी का। और कहते भी हैं कि दिल्ली का रास्ता uttar pradesh से होके जाता है। और आपने देखा होगा कि, अ, uttar pradesh ने जितने प्रधानमंत्री अब तक हुए उसमें से अधिकांश uttar pradesh से लोकसभा पहुंचे। तो इस नाते भी ये एक, अ, टोटका मान लीजिए सियासत में है भारत की कि भाई अगर प्रधानमंत्री बनने की हसरत है तो uttar pradesh में कोई सीट ढूंढो, वहां से लोकसभा का चुनाव लड़ो। कहा जा रहा है खड़गे जी भी लड़ेंगे, कांग्रेस के अध्यक्ष नीतीश बाबू भी लड़ेंगे, वो भी जनवरी में बनारस आ रहे हैं, बनारस के बाद फूलपुर, फूलपुर के बाद आजमगढ़ और तमाम जगह जाएंगे। सब खोज रहे हैं कि कोई जगह मिले। uttar pradesh की ट्रेन में सब चढ़ना चाह रहे हैं, सबको बर्थ चाहिए, क्योंकि सबको लग रहा है कि इस ट्रेन में चढ़ेंगे तो शायद दिल्ली पहुंच जाएंगे। और दिन बचे हैं मोटे तौर पर 90। भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवार तय करने का काम शुरू कर दिया है। 16 तारीख से खरमास लग रहा है, तो वैसे एक महीने कोई शुभ काम सार्वजनिक तौर पर नहीं होगा, तो इस एक महीने का उपयोग भाजपा कर लेगी उम्मीदवारों के चयन की प्रक्रिया को पूरा करने के लिए, ताकि जब ये, आ, मलमास समाप्त हो, खरमास समाप्त हो, तो उसके बाद सीधे वो चेहरे तब तक आइडेंटिफाई कर लिए जाएं कि किसको कहां से लड़ना है एक, और सहयोगी दलों को एक सीट, दो सीट, तीन सीट कहां देनी है वो तय हो जाए। समाजवादी पार्टी अभी थोड़ा दुविधा में है। अखिलेश जी ये भी कह रहे हैं कि भाई, आ, मोटे तौर पर जनता कांग्रेस को पसंद नहीं कर रही, फिर अगले क्षण ये भी कह रहे हैं कि हम इंडिया को भी मजबूत करेंगे, फिर तीसरी बार में ये भी कह रहे हैं कि नहीं पीडीए ही लड़ेगा। तो उनके साथ अभी थोड़ी दुविधा का सीन है, लेकिन समाजवादी पार्टी खुद में एक तैयारी जरूर कर रही है। उसने, अ, करीब 4 दर्जन के आसपास लोकसभा प्रत्याशियों को मोटे तौर पर चिन्हित कर लिया है और बताया जाता है उनको संदेश भी दे दिया है अखिलेश जी ने कि भाई आप तैयारी करो।
बहुजन समाज पार्टी की अध्यक्षा मायावती ने अपना झंडा अपने भतीजे के हाथ में दे दिया कि बेटा बढ़ो आगे, हम पीछे से तुम्हारे साथ हैं। तो अब जो कुछ करेंगे चमत्कार वो आकाश आनंद करेंगे। उनकी कसौटी भी uttar pradesh में ही होनी है। और अगर आप ये देखें समीकरणों के हिसाब से ए, क्या चीज है, जो क्या पहेली है जो अभी अनसुलझी है, तो केवल इतनी सी पहेली अनसुलझी है कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस साथ जाएंगे कि नहीं। और कांग्रेस वाचिक तौर पर यानी जुबानी जमा खर्च में तो 80 सीट की तैयारी कर रही है, लेकिन वो भी जानती है कि उसकी हालत कितनी मजबूत है, कितनी कमजोर है। वो साथ जाएगी सपा के या अकेले रहेगी, ये एक बड़ा सवाल है। लेकिन कुल मिला के अब सबका ध्यान uttar pradesh पर और uttar pradesh के खिलाड़ियों का ध्यान मैदान पर।